Assalamualaikum students, welcome to my channel educational tips Students, जिस तरह के हम साथ साथ class 4 की new edition book को भी पढ़ रहे हैं 4th edition जो कि ये book है और इसकी screen कुछ back इसको जो cover है वो इस तरह से है अगर आप market से बाय करना चाहें तो easily available है आजकर तो आज हम पढ़ रहे हैं unit number 2 ये देखिए unit number 2 our country it means हमारा मुलक कैसा है our country is beautiful हमारा country जो है वो बहुत खुबसूरत है it is a variety of natural features इसके अंदर बहुत जादा कुदरती निजारे हैं from seven of the world highest mountain इसके अंदर हमारे मुलक के अंदर seven बड़े मांट highest mountain बड़े मांटें है in the north to long stretch to beautiful coastline and beaches in the south जो कि जो mountain है ये north में बाके है और beaches वहां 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 south में बाके है in the north is high mountains with snowy peak north के अंदर क्या है बड़े-बड़े mountains है with snowy peaks बरफ के उनकी peak है बरफ पड़ती हो दर snowfall होती है glaciers fresh mountains stream buddling waterfalls and clear icy lakes तो यह सब कुछ हमें north में देखने को मिलेगा there are deep valleys and steep rocky ridge यह वहां पर नदियां भी है rocky ridges भी है it is very cold there north side goes on the thundi side है and we have location and neighbors हमारे जो country की location क्या है और हमारे हमसाय मुमालिक कौन-कौन से है कौन-कौन से मुमालिक हमारे साथ लगते हैं तो पहला है पकस्तान is in the southern part of the continent of Asia पकस्तान जो है वो southern part है south में बाके है किसकी एशिया की it has an area of इसका जो कुल रकबा है कुल area है वो है 796-095 square kilometer तो ये इसका area है we share borders with Iran in the west हमारे जो borders है वो एरान से है वेस्ट की तरफ अफगानिस्तान in the north west अफगानिस्तान हमारे north west में बाके है चाइन नॉर्थ इस्ट चाइन जो है वो north east में बाके है त्यूंकि उससे बचे से हमारे चाइना के साथ दोस्ती भी है जैसे के हर बज्चे को पता होता है and India in the east और जो इंडिया है वो हमारे east में बाके है to the south of Pakistan Pakistan की south में is the Arabian sea और जो Pakistan की south है वो वहां पर Arabian sea है from the south western tip of the country जो हमारे जो south western tip है का हमारे मुल्क की to the north western tip और north western tip तक क्या है मारा Arabian sea पक्सान का ओर दिस्टेंस अफ ओवर 1800 किलोमेटर पकिस्तान जो है 1800 किलोमेटर का जो रास्ता है वो Arabian sea है हमारा जिस तरह के आप इस मैप के अंदर भी देख सकते हैं यह यह हमारा पकिस्तान है और यह देखिए इसका यह वाला हिस्सा जितना भी है यह Arabian sea है तो अब हम नीचे चाहते हैं यूबिल सी दैट अवर कंट्री इस बिगर दन सम कंट्री आपने इस मैप के अंदर देखा कि हमारी जुक हमारा जो कंट्री है वो कुछ कंट्री से थोड़ा सा बड़ा है बट मस्मॉलर दें मैंनी अधर लेकिन काफी छोटा है अगर हम बाकियों से कंट्री करें सो दपॉलेशन पाक्सान इस ओवर 207 मिलियन पाक्सान की जो पॉपुलेशन है वो कितनी है 207 मिलियन है दप पॉपुलेशन इस डिवर्स इंटर्म आवर लेंग्विज हैबिक कॉस्टम एंस्टाइल आफ पॉपुलेशन जो है वो इस तरह से जो हमारी लेंग्विज है है वारी आदत पॉपुलेशन के दाज़शन से लिखासते हैं कि हमारे आदतों से हमारी कॉस्टम स्टाइल आफ प्लॉपुलाथिंग हमारे कपड़े पहनने का तरीका वो पाक्स्तानियों वाला है वी मेडी डिफरेंट फ्रॉम इच अधर हम ए एक ही कंट्री में रहते है और यह हमारा घर है वी आल आर पाकिस्तानी हम सब पाकिस्तानी है हम सब क्या है पाकिस्तानी है फेस्टान चाल यह इस वजह से क्यूंके लोगों की बहुत बड़ी बड़ी फैमिली होती है काफी जादा बेहन भाई होते हैं अच्छी बात है होने भी चाहिए और इस वज़े से भी कि काफी जादे लोग काफी अच्छे तक जिंदा रहते हैं Every year there are also a number of people who move or migrate from Pakistan to any other country हर साल काफी जादा लोग migrate कर जाते हैं move on कर जाते हैं पक्स्तान से दूसरे किसी और country में और move to Pakistan from somewhere else जा फिर वो पक्स्तान से पहीं और सो ले जाते हैं The people of Pakistan follow different faiths पक्स्तान के अंदर सो लोग रह रहे हैं वो उनकी काफी ज़्यादा मजभब हैं अलग-अलग religion है but the majority of the population is Muslim लेकिन काफी ज़्यादा जो majority population है, जो majority तादाथ है, अकसरियत है वो किसलिए Muslims की है, मुसल्मानों की है This is represented by the green portion पक्स्तान के ज़्यादा है उसके green portion से हम किसको represent करते हैं Muslims को portion of the Pakistani flag The majority of the minorities include Christians, Hindus, Sikhs and they are represented by the white portion of our national flag जो कम तादाद में हैं, वो है Christians, Hindus और जिसता हम बाकी religions के रोग होते हैं और उन्हें हम white flag के जो white हिस्सा है उसे हम हिस्से represent करते हैं अलग मजहब है उनको हम white flag से represent करते हैं तो यह थी आज की मेरी वीडियो, उमीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ साथ बेल आइकॉन को भी दबार दीजेगा ताकि मेरी नहीं हर आने वाली वीडियो आप तक बास आनी पहुंच सके तो अब मैं आपसे इजाज़त चाहूंगी अपने दौा में याद रखेगा लाहाफिज